तो नमस्कार दोस्तो आज हम बात करेंगे महेंद्रा सुपरूग की इंजिन टाइमिंग के बारे में तो आज हमने एक इंजिन नीचे उतर लिया क्योंकि इसका लिकेस था बहुत जगा से टार्बो चेंबर और टाइमिंग का बार ओयल से तो इसके करण हम लोगों ने इसको उतर लिया तो आज मेरे पास एक इंजिन आया तो इसका जो इंजिन के टाइमिंग है उसके बारे में आप लोगों को बताएंगे आज तो मेरा भी तो लास्ट एक जड़ू देखें तो यहाँ पर देखिए यह कटा हुआ जो मक्की घाड़े यह अपका उपर की तरब रहे और इसमें देखें बैलेंस करेंग और क्रेंग के बीच एक मर्क है वाइट मर्क इसमें से आपका बैलेंस करेंग और क्रेंग का पोजिशन आगया ठीक है ना दोस्तों तो यह अपका पिस्टोन टॉप हो गया इस टाइमिंग और आप लोगों को दिखा ही देता हूँ इसम टाइमिंग चेन है, गाइट है और आपका टेंशनर है, इसमें दो टेंशनर लगती है, ठीक है ना ये उपर वाला जो कैम है, एकजस्ट कैम, उसको चलाने के लिए एक चेन दिया हुआ है, सुप्रो गड़े में, और मैक्सिम में आपका गियर जो है, गियर से वो ड्राइब ह लगा दिया, ठीक है ना, और इसका जो चेन का नट पोल्ट है, उसका जो खोलने की दिशा है, आपका एकजस्ट का खुलेगा, और इंटेक का इंटिक खुलेगा, ये आपका हो गया टेंशनर, दो टेंशनर लगा हुआ है, इसमें, ये आपका चेन का जो टेंशनर है, आप आपका बड़ा वाला चेन और चोटा जो चेन है उसका भी अलग है इसका इधर देखे क्रेंग लॉक भी होता है इसमें यह आपका जो इसमें जो नट बोल्ट है इसको खुलके यहाँ पे क्रेंग लॉक कर सकते है आप लोग तेखे न और कैम लॉक इधर होता है पिछे वो व नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को details बताएंगे और कैसे लग करता हैं क्या करता हैं इस वीडियो में सिर्फ कहां कहां पर लग होती है कैसे timing रहता है इसके बार में आप लोगों को थोरी से जान करी तो मेरा engine ready हो गया तो आप इसको उठाएंगे और टेस्ट करेंगे ठीक है थैंक्यू फार वाचिंग माई वीडियो